Sundarpur नाम के एक विचित्र गांव में Gopal नाम का एक शरारती युवा लड़का रहता था। एक दिन उसे घने जंगल में मिट्ठू नाम का एक बोलता तोता मिला। मिट्ठू में एक विशेष प्रतिभा थी। वह किसी की भी आवाज की पूरी तरह नकल कर सकता था। Gopal और मिट्ठू बहुत अच्छे दोस्त बन गए। Gopal अक्सर मिट्ठू से अपने शिक्षक की आवाज की नकल करने के लिए कहता था, जिससे स्कूल में अराजकता फैल जाती थी। शिक्षक के व्यवहार में अचानक आए बदलाव से ग्रामीण चकित रह गए। एक दोपहर ग्राम प्रधान ने एक कहानी कहने की प्रतियोगिता की घोषणा की। Gopal ने इसे एक अवसर के रूप में देखा और मिट्ठू को बुद्धिमान पुराने कहानीकार की आवाज की नकल करने के लिए कहा। जैसे ही मिट्ठू ने मनमोहक कहानियां सुनाई, भीड़ मंत्रमुग्ध हो गई, लेकिन शरारत Gopal के मन से दूर नहीं थी। कहानियों में विराम के दौरान उसने मिट्ठू से मुखिया की आवाज की नकल करने और Gopal को विजेता घोषित करने के लिए फुसफुसाया। जैसे ही मिट्ठू ने ऐसा किया, गांव में हंसी गूंज उठी। जल्द ही Gopal की शरारतें उस पर भारी पड़ गईं। ग्रामीणों को मिट्ठू की चाल का एहसास हुआ और वे नाराज हो गए। Gopal ने खुद को दोषी महसूस करते हुए अपनी हरकत कबूल कर ली और सभी से माफी मांगी। ग्रामीणों ने Gopal को माफ कर दिया और उनके तरीकों की गलती भी देखी। उन्होंने उनके जीवन में लाई गई हंसी की सराहना की। उस दिन से Gopal और मिट्ठू ने गांव का मनोरंजन करना जारी रखा, लेकिन इस बार वास्तविक कहानियों और सीखे गए सबक के साथ। और इसलिए Sundarpur के मध्य में लड़के और बात करने वाले तोते ने दिखाया कि हंसी और सीखना साथ साथ चल सकते हैं और हर किसी को ईमानदारी और हास्य की अच्छी समझ का मूल्य सिखाया जा सकता है।